नमस्कार, मैं doctor Anjali Sharma, assistant professor, MS college, Bikaner. आज की क्लास में हम Vegetative Fibre :Linen के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लिनन के उद्गम एवं इतिहास की चर्चा करते हैं। लिनन वनस्पति जगत से प्राप्त दूसरा प्रमुख रेशा है, जिससे अत्यंत सुंदर, आकर्षक, टिकाऊ, मजबूत एवं कोमल वस्त्र बनाए जाते हैं। लिनन के रेशे फ्लैक्स नामक पौधे के तने से प्राप्त किए जाते हैं। लिनन के वस्त्र सूती वस्त्रों से अधिक टिकाऊ एवं मजबूत होते हैं। प्राचीन काल से ही लिनन से वस्त्र बनाए जाते रहे हैं, इसीलिए लिनन का वस्त्र निर्माण कला एक प्राचीन कला है। प्राचीन समय में लिनन को शान और शौकत का प्रतीक माना जाता था। महाराजाओं एवं शाही घरानों के लोग इससे बने वस्त्रों को आपसी उपहार के रूप में प्रयोग करते थे। रानियों, महारानियों तथा शाही घरानों की स्त्रियों के परिधान लिनन के वस्त्रों में सोने चांदी से जड़े होते थे। ऐसा माना जाता है कि सबसे पहले वस्त्र निर्माण का कार्य फ्लैक्स नामक पौधे के रेशे से ही हुआ था। मिस्र देश में भी लिनन से सुंदर वस्त्र बनाए जाते थे। मिस्रवासी इसे शांति एवं पवित्रता का सूचक मानते थे, अतः इसका प्रयोग वे अपने पूजा घर के पर्दों, चादर, वस्त्र आदि में करते थे। मिस्र में लिनन से इतने सुंदर, आकर्षक, बारीक, कोमल एवं उत्कृष्ट वस्त्र बनाए जाते थे जैसा आज तक नहीं बनाए जा सके हैं। मिस्र ही नहीं, कई अन्य देशों में भी लिनन को शांति एवं पवित्रता का प्रतीक माना जाता था, इसीलिए पुजारी लिनन के वस्त्रों को धारण करते थे। अपनी अलौकिक सुंदरता, अद्वितीय गुणों एवं आकर्षण के कारण लिनन का प्रयोग केवल राजा महाराजाओं एवं कुछ विशिष्ट व्यक्तियों के योग्य ही समझा जाता था। आम जनता इसका प्रयोग अपने दैनिक जीवन में नहीं कर सकती थी। बाइबिल में भी लिनन के बने वस्त्रों का उल्लेख मिलता है। ईसाई पादरियों के वस्त्र भी लिनन के बने होते थे। बौद्ध काल में भारत में भी लिनन के वस्त्रों का प्रयोग होता था। इसका उल्लेख हमें अर्थशास्त्र में मिलता है। मिस्र को प्राचीन समय से ही लिनन की भूमि की संज्ञा दी गई है। ईसा के जन्म से पूर्व से ही लिनन निर्माण कला यूरोपीय देशों तक पहुँच गई थी। इसका श्रेय फोनेशियन व्यापारियों को जाता है, जिन्होंने इसे व्यापार के माध्यम से भूमध्य सागर से यूरोपीय देशों तक पहुँचाया था। रूस लिनन उत्पादन के क्षेत्र में विश्व में प्रथम स्थान पर है। जर्मनी व अर्जेंटीना में भी लिनन का उत्पादन का कार्य वृहत स्तर पर किया जाता है। आयरलैंड का लिनन सर्वोत्तम किस्म का होता है।
Linen अपनी अद्वितीय सुंदरता, कोमलता, शीतलता, आकर्षण एवं श्वेत रंग आदि के कारण अपूर्व सौंदर्यमय लगते हैं, परंतु इनका उत्पादन करना अत्यधिक कठिन कार्य है, क्योंकि इसे उत्पादन करने के लिए हाथ से मेहनत अधिक करनी पड़ती है। फ्लैक्स के बीज बोने से लेकर रेशों से वस्त्र तैयार करने तक अत्यधिक सावधानी से कार्य करना पड़ता है। जरा सी लापरवाही या भूल से Linen का रेशा बेकार हो जाता है, अतः इसका उत्पादन मूल्य अधिक रहता है। अब हम Linen की खेती के बारे में चर्चा करते हैं। Linen के रेशे फ्लैक्स नामक पौधे के तने से प्राप्त किए जाते हैं। यह पौधा वार्षिक होता है। इसका वानस्पतिक नाम लिनम यूसिटेटिशियम है। Linen की खेती मुख्यतः दो उद्देश्यों से की जाती है। पहला, बीज प्राप्त करने के लिए, दूसरा, रेशे प्राप्त करने के लिए। बीज प्राप्त करने के लिए कई देशों में व स्थानों पर Linen की खेती केवल बीज प्राप्त करने के उद्देश्य से की जाती है। इसके बीज अत्यंत उपयोगी होते हैं। इसके लिए फसल को अधिक पकाया जाता है। इनके बीज से लिनसीड तेल, पेंट, वार्निश, पॉलिश, लिनोलियम, चिकने कपड़े, कृत्रिम चमड़े आदि बनाए जाते हैं। तने का कठोर भाग जानवरों के चारे के रूप में उपयोगी होता है। कनाडा, भारत आदि देशों में बीज उत्पादन हेतु Linen की खेती की जाती है। पुनः फसल प्राप्त करने के लिए इसके कुछ बीज रख लिए जाते हैं। दूसरा, रेशे प्राप्त करने के लिए Linen के पौधे मुख्यतः दो किस्म के होते हैं, नीले फूल वाले Linen और सफ़ेद फूल वाले Linen. नीले फूल वाले Linen को उत्तम कोटि के व अत्यधिक सुंदर एवं बारीक रेशे प्राप्त होते हैं, जबकि सफ़ेद वूल वाले Linen से निम्न श्रेणी का खुरदरा, मोटा, रुक्ष परंतु मजबूत रेशा प्राप्त होता है। Linen की खेती के लिए जो उत्तम चीज़ें हैं वो निम्नलिखित है। क्लाइमेट अर्थात जलवायु, समशीतोष्ण, नम एवं आर्द्र जलवायु की आवश्यकता पड़ती है। नेक्स्ट है सॉयल अर्थात मिट्टी, भुरभुरी एवं गहरी उपजाऊ मिट्टी आवश्यक होती है। थर्ड है वाटर यानी पानी, साफ एवं मृदु पानी की आवश्यकता होती है। कठोर पानी से रेशे के रंग व गुण प्रभावित होते हैं। बुआई, फ्लैक्स के बीज की बुआई अच्छी प्रकार से जोते गए जमीन में अप्रैल मई माह में की जाती है। अगस्त में फसल पककर तैयार हो जाती है। केयर ऑफ प्लांट अर्थात पौधे की देखरेख। Linen के पौधे काफ़ी नाजुक होते हैं, अतः इनकी देखरेख अत्यंत सावधानी पूर्वक की जाती है। तनिक सी लापरवाही अथवा भूल से रेशा व्यर्थ हो जाने का भय रहता है। Linen का पौधा 30 से 40 इंच तक होता है। जब इसके पौधे 5-6 इंच लंबे हो जाते हैं तो इसकी निराई हाथ से की जाती है। वह अनावश्यक घास पात को हाथ से खींचकर निकाल दिया जाता है।
इसका पौधा बिल्कुल सीधा होता है व अंत में पतला होता जाता है और नुकीला हो जाता है। अतः इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि पौधों में शाखाएँ न फूटने पाए। शाखाएँ फूटने से रेशा बेकार हो जाता है। रेशों की गुणवत्ता Linen के किस्म, मिट्टी, जलवायु आदि पर निर्भर करती है। अनुपयुक्त एवं गर्म मौसम में पतले तने वाला व निम्न श्रेणी का रेशा प्राप्त होता है। नेक्स्ट है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ Linen textiles, अर्थात Linen वस्त्र का उत्पादन। Linen वस्त्र के उत्पादन के लिए कई प्रोसेस फॉलो करने पड़ते हैं। फर्स्ट स्टेप है हार्वेस्टिंग ऑफ प्लांट्स, अर्थात फसल को उखाड़ना। Linen के बीज अप्रैल मई माह में बोए जाते हैं, जो तीन माह पश्चात अगस्त माह तक पककर तैयार हो जाते हैं। पौधे का रंग भूरा पड़ जाने पर इसे पका हुआ समझा जाता है। इसके तने को काटा नहीं जाता है, बल्कि इन्हें जड़ सहित सावधानी पूर्वक उखाड़ लिया जाता है। तने काटने से रेशे की गुणवत्ता एवं प्राकृतिक रंग पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, क्योंकि पौधे में एक तरल रस जिसे सैप कहते हैं सूख जाता है। साथ ही रेशे की लंबाई भी छोटी हो जाती है। इसके बाद इनके बंडल बनाए जाते हैं। नेक्स्ट स्टेप है ड्राइंग एंड रिपलिंग, अर्थात सुखाना तथा सफाई करना। फ्लैक्स के बंधे हुए बंडलों को धूप में सूखने हेतु छोड़ दिया जाता है। सूख जाने के पश्चात पत्तियां व बीज अलग कर लिए जाते हैं। यह कार्य अत्यंत सावधानी पूर्वक किया जाता है ताकि रेशे न टूट पाएं। आजकल सफाई कार्य मशीन से भी किया जाने लगा है। सफाई के पश्चात पौधों को पुनः बंडलों में बांध दिया जाता है। नेक्स्ट स्टेप है रैटिंग, अर्थात गलाना। स्वच्छ किए गए फ्लैक्स के बंडलों को गलने हेतु छोड़ दिया जाता है ताकि पौधे के ऊपरी छाल गलकर मुलायम हो जाए। साथ ही रेशों को आपस में बांधने वाले पदार्थ जैसे पैक्टिन, मोम व गोंद भी गलकर ढीले हो जाएं। पौधे को गलाने की कई विधियां होती है, जिनमें से पहली है वाटर रैटिंग, अर्थात पानी द्वारा गलाना। इस विधि से गलाने के लिए पौधों को बंडल में बांधकर दो सप्ताह तक पानी में डुबाकर रखा जाता है। पौधे पानी में पूरी तरह डूबे रहें, इसके लिए बंडल के ऊपर पत्थर या भारी वजन डाल दिया जाता है। पानी की गति को रोकने के लिए मैट बना दी जाती है। पानी में डूबे रहने से खमीरीकरण की प्रक्रिया होती है, जिससे बैक्टीरिया उत्पन्न हो जाते हैं। ये बैक्टीरिया पौधों के पैक्टिन को खा जाते हैं, जिससे रेशे एक दूसरे से पृथक हो जाते हैं।
खमीरीकरण की प्रक्रिया अच्छी प्रकार से हो, इसके लिए बंडलों को धीरे धीरे बहते पानी अर्थात रुके हुए पानी में डालना चाहिए। तीव्र प्रवाह वाले पानी में बैक्टीरिया ठीक प्रकार से कार्य नहीं कर पाते हैं, वह शीघ्रता से नष्ट हो जाते हैं। फलतः उत्तम श्रेणी के रेशे की प्राप्ति नहीं हो पाती। आवश्यकता से अधिक गल जाने पर रेशे कमज़ोर पड़ जाते हैं। नेक्स्ट विधि है ड्यू रेटिंग अर्थात ओस द्वारा गलाना। कई देशों में जहाँ अधिक ओस व ठंड पड़ती है, वहाँ पौधों को गलाने की प्रक्रिया ओस में रखकर की जाती है। पौधों को घास पर बिछाकर 19 से 22 दिन तक रखा जाता है। रात में ओस पड़ने से नमी व दिन में सूर्य प्रकाश से गर्मी मिलती है। इस नमी, गर्मी, वर्षा आदि के कारणों से पौधों में खमीरीकरण की प्रक्रिया आरंभ हो जाती है। फलतः ऊपरी छाल मुलायम हो जाती है तथा रेशे तने से अलग हो जाते हैं। ओस से गलाने हेतु पौधों को बार बार उलटते पलटते रहना पड़ता है ताकि सभी पौधे पर समान रूप से नमी, गर्मी का प्रभाव पड़े। नेक्स्ट विधि जो हम फॉलो कर सकते हैं वो है केमिकल रेटिंग अर्थात रासायनिक विधि द्वारा गलाना। Linen को रासायनिक विधि से भी गलाने की क्रिया की जाती है। इस प्रक्रिया में कम समय में ही तने से छाल व पदार्थों को जोड़ने वाले तत्व विघटित होकर गल जाते हैं। इसके लिए सोडा ऐश, ऑक्सैलिक अम्ल व कास्टिक सोडे को गर्म पानी में डाला जाता है। इसी गर्म पानी में पौधों को डालकर छोड़ दिया जाता है। पानी गर्म होने से खमीरीकरण की प्रक्रिया शीघ्रता से आरंभ हो जाती है, परंतु इस विधि से तने को गलाने में अत्यधिक सावधानी, सूझबूझ एवं देखरेख की आवश्यकता होती है। कम गलने की दशा में रेशे को पृथक करना कठिन हो जाता है और रेशे पृथक करते समय जरा सी दबाव या झटके से टूट जाते हैं। अत्यधिक गलने की दशा में रेशे कमज़ोर व निर्बल पड़ जाते हैं। साथ ही रेशे की रंग व गुणवत्ता पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट तरीका है मैकेनिकल रेटिंग अर्थात यांत्रिक विधि द्वारा गलाना। आजकल यांत्रिक विधि से भी Linen के तने को गलाया जाता है। इस विधि में लकड़ी के बने पात्र का प्रयोग किया जाता है। पानी को 75 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करके लकड़ी के पात्र में डाला जाता है। वह इसी पात्र में पौधों को गलने हेतु छोड़ दिया जाता है। अत्यधिक ताप के कारण पौधे के छाल शीघ्रता से विघटित होने लगते हैं। तत्पश्चात इस विघटित छाल को बेलनों के बीच में से होकर गुजारा जाता है। इसके बाद इन्हें साफ पानी से धोया जाता है, जिससे पैक्टिन, गोंद व अन्य अशुद्धियाँ दूर हो जाती है। इस प्रक्रिया को पावनेल क्रिया कहते हैं।
अब Linen मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो नेक्स्ट स्टेप फॉलो किया जाता है वो है ब्रेकिंग एंड स्क्वीचिंग, अर्थात तोड़कर रेशों को अलग करना। गलाने की प्रक्रिया संपन्न होने के पश्चात तनों को सुखाया जाता है। इसके पश्चात इन्हें लोहे के बेलनों के बीच में से होकर गुजारा जाता है अथवा मूठ से दबाया जाता है, जिससे तने के कठोर भाग टूट जाते हैं और रेशे अलग हो जाते हैं। यह क्रिया तोड़ना या ब्रेकिंग कहलाती है। इसके पश्चात हाथ अथवा मशीन की सहायता से रेशे अलग किए जाते हैं, जिन्हें स्कीचिंग कहते हैं। इस क्रिया को करने के लिए योग्य एवं कुशल व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। प्राप्त रेशों को चमक, लंबाई व रंग के आधार पर विभिन्न श्रेणियों में छांटकर अलग-अलग किया जाता है। लंबे रेशे से उत्कृष्ट वस्त्र बनाए जाते हैं, जबकि छोटे रेशे से निम्न श्रेणी के वस्त्र तैयार किए जाते हैं। रेशे चमकदार, चिकने, मुलायम व छूने पर ठंडे महसूस होते हैं। नेक्स्ट स्टेप जो फॉलो किया जाता है वो है कॉम्बिंग एंड हैकलिंग, अर्थात कंघी करना एवं सफाई करना। इस प्रक्रिया में लंबे रेशों को छोटे रेशों से अलग किया जाता है। इसके लिए लोहे की बनी कंघी, जिनके दांत दूर दूर स्थित होते हैं, उनके बीच में से रेशों को होकर गुजारा जाता है, जिससे रेशे सुलझकर सीधे व समानांतर हो जाते हैं। लंबे रेशे लाइन व छोटे रेशे टो कहलाते हैं। रेशे का स्वरूप भी व्यवस्थित हो जाता है। कंघी करने से अशुद्धियाँ दूर हो जाती है व लंबे रेशे चमकदार दिखाई देने लगते हैं। हैकलिंग विधि से रेशे की लंबाई एवं बारीकी का ज्ञान होता है। इस विधि में मोटे व छोटे रेशे को लंबे व बारीक रेशों से अलग करते हैं। लंबे रेशे से उत्तम श्रेणी के Linen के वस्त्र बनाए जाते हैं। छोटे रेशों का प्रयोग निम्न श्रेणी के Linen के वस्त्र अथवा मिश्रित रेशों से निर्मित वस्त्रों को बनाने के लिए किया जाता है। कताई अर्थात स्पिनिंग। लंबे रेशों से कताई करना सरल होता है। हालाँकि Linen का रेशा मजबूत होता है, परंतु इसमें प्रत्यास्थता, तन्यता एवं लचक का सख्त अभाव रहता है, अतः इसकी कताई अत्यंत सावधानी से की जाती है। सीधे, सुलझे, स्वच्छ एवं व्यवस्थित रेशों को स्प्रेडर नामक मशीन के द्वारा कताई की जाती है। इसके लिए रेशों के छोरों को एक दूसरे के थोड़ा ऊपर चढ़ाकर सहेजे जाते हैं। रोलर द्वारा उन्हें हल्का सा घुमाया जाता है, जिससे Linen की स्लाइवर्स तैयार हो जाते हैं। इसके पश्चात इन स्लाइवर्स की स्पिनिंग की जाती है। स्पिनिंग के लिए ह्यूमिड एटमॉस्फेयर अनिवार्य होता है। Linen की कताई करते समय इनमें थोड़ा नमी डाली जाती है ताकि इनसे गोंद अलग हो जाए। सूखे रेशे काटते समय चटक कर टूट जाते हैं। बारीक कोमल चिकने व एक समान धागे बनाने के लिए 120 डिग्री फ़ारेनहाइट तापक्रम रखे जाते हैं। धागों को खींचकर ट्विस्टिंग की जाती है। अब यह धागा वस्त्र बुनाई हेतु तैयार समझा जाता है। सूखी अवस्था में स्पिनिंग किए गए रेशों से मोटे, खुरदरे व कम चमक वाले धागे का निर्माण होता है, जिससे मोटे, सस्ते व भारी वस्त्र बनाए जाते हैं। नेक्स्ट स्टेप जो फॉलो किया जाता है वो है वीविंग अर्थात बुनाई। Linen के रेशों में लचक, तन्यता एवं प्रत्यास्थता का सख्त अभाव होता है, अतः इससे वस्त्र बुनना भी एक समस्या है। वस्त्र बुनते समय धागों पर दबाव एवं झटके पड़ते हैं, जिससे धागे सहज ही टूट जाते हैं। अतः Linen से वस्त्र बुनने से पूर्व इसके धागे पर एक लेप लगाकर नमीयुक्त वातावरण में बुनाई की जाती है, जिससे धागे कोमल हो जाते हैं। Linen से वस्त्रों की बुनाई में रोएदार बुनाई करना असंभव है। ट्विल बुनाई का भी प्रयोग नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसके रेशे स्वयं ही इतने मजबूत होते हैं कि ट्विल बुनाई की आवश्यकता ही नहीं पड़ती। नेक्स्ट स्टेप है फिनिशिंग अर्थात परिष्कृति एवं परिसज्जा। वस्त्र तैयार करने के पश्चात परिसज्जा की जाती है। इससे वस्त्र में निखार आ जाता है। Linen का रेशा प्राकृतिक रूप से पीलापन लिए हुए होता है, अतः इसे ब्लीचिंग करना आवश्यक होता है। प्राकृतिक रूप से घास पर फैलाकर ग्रास ब्लीचिंग की जाती है। रासायनिक विधि से विरंजन करने से वस्त्र में चमक अवश्य आ जाती है, परंतु रेशे कमजोर हो जाते हैं। बिना विरंजित किए Linen के वस्त्र ज़्यादा मजबूत होते हैं। इनको चमकदार और चिकना बनाने के लिए इनकी कुटाई की जाती है अर्थात बीटिंग की जाती है। Linen का वस्त्र प्राकृतिक रूप से ही चमकदार एवं कोमल होता है। यह सौंदर्य से परिपूर्ण एवं मजबूत होता है, अतः प्राकृतिक रंगों से निर्मित वस्त्र ही खरीदना बुद्धिमानी है। Linen की विशेषताएं हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। Thanks.